नमस्ते साथियों, तो आज हम लोग सिर्फ तीन चुंबक का इस्तेमाल कर एक बढ़िया Magnetic Levitation वाला खिलौना बनाने वाले हैं, जिसके लिए हमें चाहिए कार्डबोर्ड या गत्ता, cutter, ice cream stick, washer, triangle paper strip, ball pen और तीन रिंग चुंबक। आइए जानते हैं इसको बनाने की विधि। शुरुआत में एक चुंबक ले और उसे पेन पर इस तरह अच्छे से फंसाकर पेन के साथ जोड़ ले। इसके लिए आप चाहो तो गोंद का भी इस्तेमाल कर सकते हो। हमारी पेन को और आकर्षित बनाने के लिए आप ट्रायंगल पेपर स्ट्रिप को गोंद की मदद से पेन पर चिपका लें। अब वॉशर पर गोंद लगाएं और इसे आइसक्रीम स्टिक की ऊपरी सतह पर ऐसे चिपका लें। अब आप एक कार्डबोर्ड या गत्ता लें और उस पर वीडियो में दिख रहे खांचों की तरह ऐसे खांचे बना लें। एक खांचे में दो चुंबक अच्छे से जचा दे और दूसरे खांचे में आइसक्रीम स्टिक को ऐसे खड़ा कर कर कार्डबोर्ड में फिट कर दे। अब आप हाथ से पेन के चुंबक को नीचे के दोनों चुंबकों के बिल्कुल बराबर रखें और पेन को धीरे से कार्डबोर्ड पर रखकर उसे ज़ोर से घुमाएं। आपको देखकर आश्चर्य होगा कि हमारा यह पेन कार्डबोर्ड पर कुछ समय तक घूमता रहेगा। तो ऐसा क्यों हुआ, आइए जानते हैं। किसी वस्तु को केवल चुंबकीय बल द्वारा हवा में लटकाने की क्रिया Magnetic Levitation कहलाती है। हमारी किताबों में हमने मैग्लेव ट्रेन के बारे में तो पढ़ा ही होगा, जो इस Magnetic Levitation की ही देन है। हम सभी जानते हैं हमारे चुंबक के दो ध्रुव होते हैं, एक दक्षिण और एक उत्तर। यहाँ हमारे इस खिलौने में तीनों चुंबकों के बीच प्रतिकर्षण होता है, जिससे हमारा पेन हवा में लटकता है और साथ ही यहाँ घर्षण भी अहम भूमिका निभाता है। किसी भी सतह की तुलना में हवा में घर्षण काफ़ी कम होता है, जिस वजह से पेन को एक बार घुमाने पर पेन कुछ समय तक घूमता रहता है। है ना काफ़ी आसान? तो आप भी इस खिलौने को बनाइए और मज़े कीजिए। धन्यवाद।